डाइबेटीस से बचाओ करना है तो खान पान का ध्यान रखना होगा डाइबेटीस के मरीज अगर ब्रेकफास्ट डाइट नहीं लेंगे तो उनकी बॉडी कमजोर होने लगती है बॉडी को हेल्दी और फिट रखने के लिए ड्राइब फूट्स का सेवन बहत फाइदेमंद माना जाता है डाइबेटीस कान पान की खराभी से पनपने वाली ऐसी बिमारियं हैं जिसमें सेवन को कंट्रोल नहीं किया जाया है तो कई बिमारियों से परेशानी हो सकती है diabetes के मरीजों के लिए dry fruits safe और healthy options है लेकिन सभी dry fruits शुगर के मरीजों को नहीं खाने चाहिए आईए जामते हैं कौन से dry fruits हैं जो blood sugar के स्थर बढ़ा सकते हैं किश्मिश का save on करने से diabetes के मरीजों का शुगर बढ़ सकता है आगे शुगर कंट्रोल करने के लिए diabetes के मरीजों को किन dry fruits का 7 करना चाहिए अक्रोड शुगर के मरीजों के लिए बेहत फायदे मन्द होता है विटेमिनी से भरपूर अक्रोड में कैलोरी बेहत कम होती है ये कारिस्टोल को कंट्रोल में रखता है कई अधिनों में भी ये बास सामने आई है कि मुठी पर अक्रोड खाने से टाइप 2 diabetes को 47 फीसदी तक कम किया जा सकता है diabetes के मरीजों के लिए बादाम का 7 फायदे मन्द होता है कई अधिनों में ये बास सामने आचुकी है कि बादाम खाने से शरीर में इंसुलिन बनने लगता है जिससे blood sugar level control रहता है इसके अलाबा काजू एक ऐसा dry food है जो शरीर में blood sugar के स्थार को control करता है काजू का 7 करने से cholesterol ठीक रहता है जिससे दिल के रोगों का खत्रा कम होता है और diabetes के मरीज अगरे से खाते हैं तो दोस्तों आपने जाना कि diabetes मरीजों को कौन से dry fruits का से बन करना चाहिए और कौन से नहीं जानकारी कैसे लगी कमें शेक्री में लेकर जो बताएं मिल तोने वीडियो के साथ हमस्कार जैहिंद